एब्रिवन में नौ में डॉक्टर मायिक बन्नवार आपको स्वागत थे फार्मेशी प्रैक्टिशनर में तो दोस्तो आज हम बात करेंगे बहुत ही इंपोर्टेंट टॉपिक के बारे में जो कि हम लोग पहले पिछली वीडियो में एंजाइना प्रैक्टोरिस के बारे में और आई होप आपको वीडियो बहुत ही प्रसंद आएगा उसका लिंक में डिस्क्रेप्शन में दे दूँगा या आपको जो है आई बटम में आपको देखेंगा बहुत ही खूपसूरा वीडियो है ठीक है आपको एक प्रैटिकर नॉलिज़ के साथ साथ आपको समझाने क की कोशिस की गई है एक आपके लेबल पर बहुत ही बढ़िया ठीक है उसको देखीएगा बहुत सारी आपके डॉट से क्लियर हो जाएंगे ठीक है अब आईए बात करते हैं दोस्तों मायो कार्डियर इंट्रेक्शन के ठीक है एमाई ठीक है इसके बारे में बहुत ही लोग जानते हैं हर कोई जानता है हार्ट ट्रेक जो है एक कामन बिमारी बनती जा रही है इस चीज के उपर हमें फोकस करना जुरूरी है ठीक है तो देखिए हम लोग पहले बात करने इस समिक हर्ट डिजीज के बारे में जिसको हम लोग C.A.D. क्रोनरी आर्टी डिजीज भी करत था यह सारी चीजे मैं आपको पढ़ा चुका हो पिछले वीडियो में आई होप आप उस वीडियो को देखेंगे या देख चुके होंगे ठीक है तो आप जो है आप M.I. के बारे में पढ़ते हैं कि M.I. आखिर होता क्या है ठीक है दो देखिए सबसे पहली बात करने दोस दोस्तो की M.I. का मतलब क्या है ठीक है तो M.I. का मतलब से हमको यह है कि M.I. इसमें देखि दो टम से मायों, ठीक हैいきます तो मायों का मतलब होता है हम सभी जानते हैं मायों का मतलब क्या होता है मयो जो है डारेक्ट डारेक्ट जो है मसल से ठीक है जो हर्ट में मसल्स होती है जिनको जो करोनी आर्टी बिलड सप्राइब करती है आप पिछला फीडियो देखेंगे तभी आपको समझ में आएगा ठीक है तो वहाँ पर जो है ओस मसल को जो है oxygen प्रॉपर नहीं मिल पाता है तो वहाँ पर जो है यह दिकत आती है तो मायो मतलब क्या होता है मसल्स और कार्डिक मतलब होता है हर्ट तो मायो कार्डिक इंफ्रेक्शन ठीक है इंफ्रेक्शन का मतलब होता है death of that tissue due to the lack of the blood supply तो हमने कहले ही बताया था वो खेत वाल एक्जमपल ठीक है यह खेत है यहां स सारे खेत के तो फसल लगो क्या होगे हो खराब हो जाएंगी ठीक है वैसे ही जो होता है हमारे हाट में होता है कंसल्स को है ब्ल्लड सप्लाइ नहीं हो पाएगी तो क्या होगा parasite कर जाएगी मतलब की चम्होंधेक्शन के सामने लिखा हुआ है कन्फ्यूज होने जो रहत नहीं एक्जाम में हर्ट अटेक के नाम से भी जा जाता है तो इसको जो है हर्ट अटेक जो है के देद कर जाती है अब तो यहां पर जो है एक फिगर है देख है ECG का सब लोग जानते होँगे ECG के बारे में सब लोग पढ़े होँगे यदि आप 10 प्लस 2 में पढ़के आ रहे हैं तो NCIT में पढ़े होंगे त्टे के बिश्चे की बुक बढ़े होँगे टीक है हिंदी मीटेंग बच्चे जнять के अमर्थ को बुक नहीं पढ़वाइन तो यzinho मैं यासे पड़ लिगा पर में आपको बता चैने कि यह क्या है यह PP-wave Q, ठीक है आर, S और T ठीक है तो यह आप हर्ट के बारें पढ़ए ही होंगे कि हर्ट क्या होता है फोर्ट चेंबर होता है ठीक है फ्रिष्ट लाइक होता है ठीक है बन मुठी के है और जब relaxation की बात आती है तो टी बेब बनता है इसी जी जो होते है ना हाँ इसी के अधार पर सारी देखी जाती है इसी में जो होता है hypokalemia, hyperkalemia ठीक है, MI, यह सारी चीजे जो है यहीं से detect की जाती है यदि इसमें कोई दिक्कत होता है तब जाकर जो इको कराई जाती है, इको में नहीं होता है तो एंजियोग्राफी जो होता है, क्रोनी एंजियोग्राफी इस सब चीज कराई जाती है तो बहुत ज़्यदा चीजे हिंट दे रहाऊं कि आप यदि आपको रूपोर्ट उपर जो है घर और पर आ जाया है ठीक है किसी ने बोल दिया बड़े बुजूर्णी बोल दिया महले को लोग ने बोल दिया कि डाक्टर साब बताई यह बहुत लोग गौँ एरिया में बिलॉंग करते हैं तो ड जामनर को अच्छा लगेगा ठीक है उपर से बात है फार्मगोथ रुपेटिक्स की तो फार्मगोथ रुपेटिक्स में जो है जरतर जो है आपको पढ़ाने वाले यदि फामडी के लोगी ही डाले जाएंगे तो वहां पर जो है उनको अच्छा लगे यह बढ़ाएंगे जैसे कि यहां पर दोखो कुछ चीज़ है जैसे कि यहां इसको क्या बोला था मैंने पी इसको क्यू आर s और t, आप देखो, जो s t होता है, यहाँ पर देखो s और t, यह है s और t, ठीक है, यह जो दूरी होती, s और t की होती है, ठीक है, तो यहाँ पर देखो s और t का है, तो इसको अब समझने रहना, इसको पकड़े रहना, s और t को पकड़े रहना, ठीक है, यह ने की भूल जा, s ए बी और सी तीन टर्म का यूज हुआ है ए बी सी समन्ना ध्यान से मेरी बात को कोई भी जो है इता उतर नहीं करें कि आपने ध्यांकों नहीं भटकाई का इतर दोखो सब लोग ठीक है दोगो एस्टी में क्या है एस्टी में यदि डिप्रेशन आ जाए दोखो यहां पर ध्य ठीक है यहां पर दोखो यहां पें क्या है यहां पर नॉर्मल है नीचे गया अरा मसिद्ध्र चला गया मॉझाए तो यह पर जो हसाइए आप दो अ आmost शलोपिंङ डिप्रेशन चैनल दोखो यह यह ऐसे नहीं है ऐसे नहीं है यह जो है ऐसे गया है तो यह से ऐसे इन को पन चुन करते हैं वह ब स्ट्राइब ही को ब स्ग्योड है दून पर कर च्रह तो यह जो ता है maybe the normal finding होता है कोई दिकत नहीं है ठीक है तो तीन condition है पहला है जो कि planar estu depression है युजली जो indicating कर रहा है MI को यह down sloping आ रहा है तो भी indicate कर रहा है MI को और यदि आपका up sloping depression आ रहा है तो वो normally finding की जाएगी यह चीज यार रखे रहना यह कर लो अब दो इसके लिए करो भी या ठीक है हम बताएंगे नहीं तो फिर रोकर ले लो और दो फिर क्या गता है कि बाल नोट्स बना ले ना हम नोट्स बनावेंगे नोट्स बनाओ सब लोग इकजाम की टाइम तुमको असानी होगी जानतों क्या होता है यह सब चीजें न रहते हो ना है इसकी साटले के रख लेके रख लेतो प्राइब अर फिडियो आप रिवाइज खर दूंगा साथ जाएगा यहां पर विदियो पर इस पर जाएगा ओपने याद अखना के बारे में लोग इस्टेडी कर लेते हैं क्या होता है तो सभी लोग जानते है एथ्रो इस्क्रोसिस यार क्रोणी आर्ट्री में बच्चों वाला चीज है आप पता होगा तुमको ठीक है आप देखों कर दिख रहा होगा क्रोंरी आर्ट्री यह को यह आती है क्रोंरी आर्ट्री में देखों सब्सक्राइब आप जो यहां पर ब्लॉट वह जाएगी र यहां पर यह सारी चीजे हमको देखने को मिलती है अब दोगो यहां डाइंग मसंद दिख रहा है यह figure जो देख लो और figure जो बना लेना अरे खुझ नहीं बनाना यार यह बना लेना यहां पर प्रेक्टिस करो गणा तीन से चार बार प्रेक्टिस करना बना के तुमको यह figure याद हो जाएगा बना लोगे तुम बहुत बड़ी चीज नहीं होती ठीक है ऐसा figure बना के practice कर लेना यही figure तुम याद कर लो गया तुम फिगर आगी पीछे चलता है ठीक है यह तुम एगजेट ऐसा तो नहीं बनेगा पर थोड़ा तुम्हारा ऐसा लगना चाहिए कि हार्ट है और क्रोनी आर्टी की तुम डिनोट कर रहो ठीक है यह तुम्हारी जो है medical science करती है ठीक है तो ऐसा ही तुमको बनाना है जिस global systemic complex ठीक है इसा क्या मतलब है इसको हमनों समझते हैं तो यहां पर हम लोग systemic की बारे में बात कर रहे थे कि systemic जो खुब बच्चो सबसे पहले बात करने st ठीक है तो यह systemic है क्या what is systemic सबसे बड़ा को समार की है तो st का मतलब क्या st जो कि तुमने जो है अभी मैंने इसी जी दि st तुमारा तो इसमें यही चीज़ है st ठीक है पकड़ना से st इफा एलिवेशन मायो कार्डिय इंफ्रेक्षन यार रखा देना मस्त है मजा आ जाएगा medical terms को पढ़ने मजा ही आ जाता है तो st एलिवेशन मायो कार्डिय इंफ्रेक्षन टेक प्लेस क्रोनी आर्टी ठॉमबस क्रोनी आर्टी में का वह थ्रॉमबस का पर्मिशन होगा तो वहां पर एलिमेशन हो रहा था तीन फिकर्षन जो है मैंने ECG के पीछे तुम लोगो दिखायते है ठीक है उसको देखके आप लोग याद कर लीगा ठीक है तो वहां पर जो है st टेमी जो होगा ठीक है इसे स्टोसिस के पार्मिशन होगा और वह आगे जाकर दो एमाई का कॉरंड बनेगा ठीक है और सटेन देथ हो जाएगी ठीक है बच्चों तुम लोग से रिक्वेस्ट करता हूँ कि पिछला वीडियो एंज्याने प्रेक्टविस का ज़रूर देखना ठीक है कभी यह तुमको स इंबोलीजम लीडिंग तू स्टाक कास कर सकता है ठीक है व्यटेकुलर होते हैं बच्चों होने के कारण होते हैं और यह बहुत इंपॉटेंट पॉइंट है ऐसा नहीं है कि आपको पढ़ा दिया रहा है ठीक है बहुत इंपॉटेंट के इस चीज़ को पता होना चाहिए ठीक है हम नेक्स बाक्त करेंगे हम लोग यहां पर देखिए यहां पर जो है तो आपको जो इस्टेमी पढ़ाई गेती ठीक है वहां पर वही चीज आपके बारे में थोड़ा से लिखा गया है इसको समझने की कोशिश करते हैं इसमें की मैंने आपको बताया था कि ECG में कैसे क्या होता है PQRST जो है वेब क्या होते है उस चीज को मैंने समझा जाया है तो यह बोला है कि हर्टेक में क्या होगा more serious and greater ठीक है more serious and greater risk to serious complication and there भी हो सकता है ठीक है यहां पर आपको जो है दिखाए गई यह figure जो आप याद कर लीगा और अपने exam में लिग दीगा ठीक है आपको जो है यह बढ़िया सा याद होना चाहिए ठीक है अब यहां पर दोखो यहां पर जो है अब आता है clinical manifestation sign on symptom की बा आपके pharmacy बार उसकी BP बढ़ी हुई है ठीक है ठीक है रिपोर्टिंग की गई या आप अपने BP apparatus पर पास रखीगा इस्थेत्यों हो गया ठीक है अपने स्पेग्नोमीटर को यदि आप डिजिटल यूज कर रहे हैं तो डिजिटली रख रहेगा ठीक है उनकी BP ज़रूर आप पनाप लीगा ठीक है तो जिससे पेशन्ट की बारे में कुछ पता चल सके और ठीक है तो यह सारी चीज़े आपको भी पता होनी चाहिए उसके symptoms को भी आपको थोड़े मोड़े पता होने चाहिए जिसके कारण क्यों उसको सही समय पर सही सलाब दे सके ठीक है तो देखो यह कहां कहां बोलाओं मैं जा पर माउथ की पास ठीक है नेक पर फिर सोल्डर पर और आर्म पर यह मजाग मत समझना ठीक है कि कुछ भी कुछ भी लिख देंगे याद होना चाहिए कहां पर कहां पर लिखा गया है सोल्डर पर जा पर नेक पर और आर्म पर ठीक है यहां पर जो तो हाट पर रखके उसको पैचामते हैं कि इतना हाथ रुख कर बता है कि सर यहाँ पर chest-pin हो रहा है मुझको कुसमाज़ना हार्टेग की symptom है गैस के नहीं है बहुत लोग गैस का समझन लेते हैं यह चीज याद रहते हैं गैस की symptom और हर्ट की के सिम्टम्स से बहुत ही अंतर होता है ठीक है तो यह चीज आपको पता होनी चाहिए ठीक है फिर है नौजिया हम गया से सिम्टम्स देखेंगे आगे जब हम पढ़ाएंगे गैस्टो वाले चेप्टर तो उसमें वहाँ पता होंगा ठीक है फिर नौजिया होगा अजबन दे आपको पता होनी चाहिए कोई भी बना के मतली के ना ठीक है ने पहले ही बोल ला हूँ यह सब चीजे याद हो जाएंगी ठीक है इजी है मेरी वीडियो को बार बार देखना है तुमको याद हो जाएगा ठीक है अब आओ फर्मकोलोजिकल नॉन फर्मकोलोजिकल मैं आगे लिखूंगा पहले हम आपको फर्मकोलोजिकल बता देते हैं कि दवा दो चलना ही चलना है ठीक है तो इसको लिखके पहले मैं थोड़ा इसमें चेंजिंग क्या हूँ फर्मकोलोजिकल बढ़ा देता हूँ फिर है कुछ medicines होती है जो की बहुत ज़्याद important होती है और heart tech में चलाई जाती है कौन-कौन साइसे medicine है जो कि आपके सामने लिखे हुए है पहला देख रो नाइट्रेड नाइट्रेड चला जाती है ठीक है नाइट्रेड में क्या होता है टेबलेट जो होता है साइस और्बिटेड यह 5 mg होती है याद रखना एस देते हैं ठीक है जब जरौत हो तो एक ची मैं तुमको बता दे रहा हूं बच्चो कि साइस और बिट्रेड जो होती है ना हाँ यह हाट मैं तुमको बता जए रहा हूं तो अपने फार्मेशिप वह याद रखना ना यह किसी का ना हाट रेट जो है मनने बीपी जो है उसको 10 मिनीट बठाना तस मिनीट बात जो है उसका बीपी ना अपना यदि इसकी बीपी जो है ना 190 से उपर आ रही है 200 करीब आ रही है तो उसको तुरंट जो है आप सलाद दीजिए कि वो physician को दिखाए एक अच्छे कार्डिक लॉजिस्ट को दिखाए ठीक है तुरंट आप उसको सलाद दीजिए और उसको एक जीप की नीचे रख दीजिए जिसके तुरंट आराम मिल जाए ठीक है और उसको एक BP की medicine जो है देनी होती है जो की टेलमा सौर्टे टीयाम बहुत सारे आती है कंबिनेशन फॉर्म में होती है उसमें जो है डायरोटिक्स कंबाइन करके जो दी जाती है ठीक है तो यह सब चीजे हैं तो इसमें याद रखना ना कि उसको जो है तुरंट आप एक अच्छा प्रिस्काइब करिए कि आप जो है जाए एक अच्छे करवाईए तो पेसेंट की जान भी जा सकती है यह यह जानती है क्या क्या दिक्कत आ सकती है यह सब चीजे आपको पता होनी चाहिए मेरा मानना यह है पूरे देश के फार्मेसिस जो है यह अपने फार्मेसि को कोल के बैठे हुए है देखु में जोला चाब अब मेडिकलवाला नहीं बोलना चाहूंगा मेडिकल वर्डन होना ही पूर्ग करिछा है ता यह स corner को बैठे इसकी जो उचाईयां छोएंगी इसकी कारण जो है आप इस सब चीजे याद रखीगा और मैं आपको हमेशा इस सब चीजों के लिए बताता रहूँगा ठीक है तो यहाँ पर देखिए यदि SOS है ठीक है टेके इमिडियेटली इफ पेन पेन हो रहा है तो सब लीगल इस ब्लॉकर जो होता है ठीक है यह चीज आ रखना यह ब्रेकेट में है ठीक है यह ब्रेकेट में होता है यह रखे रहना ठीक है यह चीज एक साथ है तो यह टेबलेट जो है एक बार मैं और रिवाइच कर देता हूँ कोई जल्दी बाती नहीं है टेबलेट कारडेक 1.25 mg 1 TDS इसके अंदर रिमिप्रेल होता है ऐसी हिन बीटर ठीक है यह देंगे या फिर यह वाला टेबलेट चलाएंगे जो की बीटर ब्लॉकर होता है इसमें से आप एक ही याद कर लेगा मैं तो इतना लिख देता हूँ कि बच्चों कोई भी तो याद हो जाते है ठीक है कोई भी स्टेस्टीन जो होता है इसका साल्ट होता है और यह जो अन्सों ब्रिमिट और चला जाती है और केप्सुल जो था ओविस्टा-1 언제 अटी ऑक्सिदेन चला जाती है आप्ट टूरिस्ट पढ़े होंगे उसमें भी मैंने बताया गया है ठीक है एंटी थ्रॉम्बोलेटिक ड्रग भी चलाए जाती है उसको भी हम लोग पढ़ लेते हैं बच्चों लो डोज एस्पिरीन चलाएगी 50 mg की OD में ठीक है कार्डिलोजिस्ट के द्वारा और कलोपीडो ग्रेल टैबलेट जो होती है 75 mg की चलाएगी जाती है और फिर है stick control है hypertension diabetes यह सब सी control करना होता है और tablet univerferine जो होती है anticoagulant जो है चलाएगी जाती है ये सारी चीज़े भी बीमारियां बढ़ नहीं हैं, लोग अपने lifestyle को change करना नहीं चाहते हैं, तो आईए lifestyle को change करते हैं, और अपने देश को सबस्ट बनाते हैं non-pharmacological activity से, ठीक है? तो इसमें क्या आपको बताना है? थ्रुपटिक lifestyle change करिए भीया, ठीक है? डाइट को सही प्राइब करना चाहिए तुरंट कुछ जटके वाला काम ना करिए चीडी चड़िये भीया तो धिरे-धिरे चलिए जल्दिवादी किस पाती है ठीक है बचपना नहीं रहिए आपका हाट की प्रॉबलम लेके बैठ गये ठीक है यह चीज होनी चाहिए ठीक है फिर है ग्रेडेट एक्सराइब इन दे वर्म आप वाकिंग ठीक है वाकिंग करिए भाई या डारेक्ट बस और फैट फ्री डाइट लिजिए संफलाव आरम खाना खाईए ठीक है नो स्मोकिंग को रोकिए ठीक है तो बच्चों यह सारी चीजे जो है नॉन फार्मकोलोजिक मैं मानता हूँ कि सबसे इंपोर्टन होता है लाइप्स्टायाल को चेंज करने के लिए मन ऋब्र तो ऑप कैसा लगा वीडिए जरूर आप कमेंट बॉक्स में बताएगा अब वाक्स रिएस कि दूसरी लोगों को भी स्यर करिप्गत लुसक्रों और तो आज के लिए बच्चो इतना ही और यह कोई भी जो है दिक्कत है परसानी है ठीक है आप जरूर कमेंड बॉक्स मिलेंगे नए वीडियो के सब थैंक यू